आदाब मौलाना आजाद नैशनल उर्दो उनिवर्सिटी के इस शेक्षिक कारिक्रम में मैं डॉक्टर तबस्तुम बेगम अतीती प्राध्यापक हिंदी आप सभी का स्वागत करती हूँ प्रिविध्यार्थियों आज हम बीए के हिंदी पाठिकरम के प्रश्ण पत्र हिंदी साहित्य का इतिहास प्राचीन एवं मध्यकालिन काव्य के अंतरगत भक्ती आंदोलन सामाजिक एवं सांस्कृतिक प्रिष्ट भुमी विशे पर चर्चा करेंगे जो की बीए प्रथम व इस सेक्षिक कारेकरम को देखने के बाद आप भक्ती आंदोलन के आविर्भाव में उस समय से पूर्व की सामाजिक एवं सांस्कृतिक परिस्टियों के योगदान से अवगत होंगे ततकालिन विभिन वर्गो में विभक समाज की जहांकी मिलेगी समाज में दो धर्मों का परस्पर मेल किस प्रकार हुआ इसकी जानकारी होगी दो धर्मों के बीच सांस्कृतिक आदान प्रदान की जानकारी होगी किस प्रकार ततकालिन ललित कलाव ने समाज में धर्म निर्पेक्षिता की भावना को जागरित करने में अपनी भूमी का निभाई इस से अवगत हो सकेंगे तो अब देखते हैं सामाजिक प्रिष्ट भूमी हिंदी साहित्य के मद्धिकाल का समय तेरा सो इस्वी के आसपास से सत्रा सो इस्वी के आसपास तक माना जाता है इसमें भक्ती आंदोलन की शिरुवात एक आकस्मिक घटना नहीं थी और ना ही ये सत्रा सो इस्वी के बाद अचानक रुख गई भक्ति आंदोलन ना केवल 4-5 शताब्दियों तक सीमित रहा अपितु इसने पुरे भारतिय जनसमाज को कहीं शताब्दियों तक प्रभावित किया और अब भी इसका प्रभाव अखंडित है यही नहीं इस आंदोलन का ना केवल धार्मिक महत्व है अपितु सांस्कृतिक और सामाजिक द्रिश्टि से भी इसने भारतिय जीवन को एक नई दिशा दी है इस संबन में ढौक्टर हजारी प्रसाद दिवेदी का कहना है कि नया साहित भक्ती साहित मनिश जीवन के एक निश्चित लक्ष और आदर्ष को लेके चला ये लक्ष है भगवत भक्ती, आदश है शुद सात्विक जीवन और साधन है भगवान के निर्मल चरित्र और सरल लिलाओं का गान इस साहित को प्रेड़ना देने वाला तत्व भक्ती है इसलिए ये साहित अपने पूरवर्ती साहित से सब प्रकार से भिन है मद्यकालिन भक्ती आंदोलन के उदे के क्या कारण थे इस पर बहुत से विद्वानों ने विचार किया है और भिन-भिन निशकर्ष निकाले हैं जो इस प्रकार है कुछ विद्वानों ने इसे मुसल्मानों के आकर्मन की प्रतिक्रिया माना तो किसी ने इसायत की देन कहा कुछ विद्वानों ने दक्षिन के आलवार भक्तों को इसका श्रै दिया तो किसी ने इसे निराश जाती की कुंठा ग्रस्त और अंतर्मुखी चेतना की अभिविक्ती कहा इन कार्णों के अलावा भी गुप्त सामराज्य के पतन, वैदिक प्रवरितियों के मिटने एवं तांत्रिक प्रवितियों के प्रसार ने भी भक्ती भावना को और बल देने का काम किया प्रिविध्यार्तियों जैसा कि मैंने इस चर्चा में आप सब को पहले भी बताया है कि भक्ती आंदोलन कोई आकसी घटना नहीं थी जो तेरा सो इस्वी से ही अचानक शुरू हो गई इस पर अपना मंतव्य प्रकट करते हुए डॉक्टर दिवेदी कहते हैं कि ये बात अत्यंत उपहा सास्पद है कि जब मुसल्मान लोग उत्तर भारत के मंदिर तोड रहे थे तो उसी समय अपेक्षाकृत निरापत दक्षिन में भक्त लोगों ने भगवान की शर्नागती की प्रातना की मुसल्मानों के अत्यचार के कारण यदी भक्ती की भावधारा को उमरना था तो पहले उसे सिंध में और फिर उत्तर भारत में प्रकट होना चाहिए था पर वो हुई दक्षिन में इसमें एक बात और ध्यान देने की यह है कि सन इस्वी की सात्वी शताबदी से या कुछ पुर्व दक्षिन में वैश्न भक्ती ने बड़ा जोर पकड़ा था यह आलवार भक्ती थे जिने भक्ती आंदोलन का जर्मदाता माना जाता है यह एक महत्पुन्ट तथ्य है कि इन भक्तों में कुछ नीम्न जाती के भी थे। इन भक्तों ने भी दक्षिन में पद यात्रा कर भक्ती का प्रचार किया था। इनी की देन है कि भक्ती भावना के अधिकारी अन्य जाती के लोग भी हो सके। इसी कारण इनका भक्तिवाद जन साधरन की वस्तु बना जो शास्र का सहारा पाकर सारे भारत में फैल गया इन आलवार भक्तों की परंपरा में आगे चल कर ग्यारवी शताब्दी में सु विख्यात वैश्नव आचारे श्री रामानूज हुए रामानूजा चारे की भक्ती का प्रभाव उत्तर भारत में जब फैला तब उनकी शिश्य परंपरा में रामानंद हुए उत्तर भारत में भक्ती धारा को नए सिरे से प्रभावित करने का श्रे इन्ही स्वामी रामानंद और वल्लभा चारे को जाता है स्वामी रामनंद का संबन्ध दो शेणी के भक्तों से बताया जाता है पहले वे जो निर्गुन भाव के राम के उपासक भक्ते दूसरे वे जो राम के उपासना अफतार रूप में करते थे इन दोनों प्रकार के भक्तों में प्रधान समानता केवल राम नाम की थी आचारे वल्लवाचारे ने कृष्ण भक्ती का प्रचार किया। इन्होंने लीला पक्ष पर बहुत अधिक जोर दिया। इसलिए इस संप्रदाय के भक्तों में भगवान के धर्मरक्षक, मर्यादा पुरुशोत्तम और दुष्ट दम्वन रूप गौन हो गया। और सहारा देते हुए भक्ती आंदोलन को घर घर तक पहुंचाया। दूसरी और मुस्लिम सामराजे की स्थापना ने यहां की सामाजिक व्यवस्था को भी काफी हद तक प्रभावित किया। नीम्न वर्ग स्वधर्मियों के द्वारा हें दृष्टी से देखे जाते थे। तो इन लोगों में विद्रो और आक्रोश की भावना जागी जिसकी अभिवेक्ती संत साहित में हुई। चूकि ये संत समाज के इन निम्न शेनी से ही संबंध रखते थे परिणामत उन्होंने समाज की इस विशमता को अपने साहित में प्रस्तुत किया। सामाजिक और धार्मिक द्रिश्टी से उपेक्षित जातियों में उत्पन इन संतों में वैदिक परंपरा के प्रती ना तो आस्था थी और ना ही उसके अध्यन के प्रती रूजी। अधिकांश संत अशिक्षित या अल्प शिक्षित थे जो अनुभव परबल देते थे। पुस्तकिय ग्यान को महत्व देने वालों को लकीर का फकीर या पाखंडी समस्ते थे। किन्तु शास्र विद ना होते वे भी वे बहुश्रूत थे। अतह इनका भक्ती साहित अनेक इश्वरिय अफ्तार के स्थान पर निडगुन एक श्वरवात पर आधारित था। वन वेवस्था में आस्था ना रखने वालों में भी किसी ना किसी प्रकार का आपसी भेदभाव बना हुआ था। इसके बावजूद रामानंद और उनके शिश्य कबीर खुल कर इस भेदभाव का विरोत कर रहे थे। जाती ना पूछो साधू की पूछ लीजियो ज्यान मोल करो तलवार का पड़ा रहन दो म्यान। डैनिक जीवन, डिती रिवाज, रहन सहन, पर्वत्योहार आदे के दिश्टी से ततकालिन भारते समाज सुविधा संपन और असुविधा ग्रस्त इन दो वर्गों में विभक्त था। सुविधा के उभोक्ता, राजा, महराजा, सुल्तान, अमीर, सामंत और सेट साहुकार आते थे जिन में मनमाने धंग से वैभप रदिशन की उल्लास पुर्म प्रविती पाई जाती थी। सुविधा हिन वर्ग में किसान, मजदूर, सैनिक, राजकर्मचारी और घरेलू उध्योग धंदों में लगी सामाने जनता थी जो परंपरा का पालन कर संतोश की सांस ले लिया करती थी। ततकालिन स्मृतियों के अनुसार दासों की चार कोटियां थी। जन्म जात, क्रीत यानि खरीदा हुआ, अपरहित जिस पर जबरदस्ती अधिकार किया गया हो या कहीं से प्राप्त या अपने यहां उत्पन। समाज में बहुविवा या पुनर विवा की प्रथाएं भी प्रचलित थी। हिंदूं में संयुक्त परिवार पाए जाते थे। इसलामी संस्कृती के कारण परदा प्रथा उन दिनों की आवशक्ता बन गई थी। फिर भी स्री शिक्षा की विवस्था थी और कला साहित्य के निर्मान में स्रीयों का योगदान रहा करता था। चुआ चूत के नियम इतने कठोर थे कि शुद्रादी जातियों तक में परस्पर भेदभा बरता जाने लगा था। प्रिविध्यार्तियों अब हम संस्कृतिक प्रिष्ट भूमी पर बात करेंगे। मद्यकाल दो भिन संस्कृतियों के टकराव का यूग था। प्रारम में इनमें संघर्ष का उग्र रूप दिखाई पड़ता है और बाद में समन्वे की चेष्ठा भी मिलती है। धार्मिक रूप में शैव, शाक्त, भागवत और गणपत्य जैसे प्रमुख धर्मों में ज्यान, योगतंत्र और भक्ती की प्रवितियों का समन्वे होने लगा था। योग का प्रभाव उस समय इतना अधिक बढ़ गया कि भक्ती, ज्यान और कर्म के साथ योग शप्त का जोड़ा जाना आवशक समझा जाने लगा। धार्मिक शेत्र के साथ कलाओं जैसे मूर्ती एवं वास्तु कलाओं में भी समन्वे आत्मक प्रविति का विस्तार हुआ। एलोरा के समीप कैलाश मंदिर में शिव की मूर्ती के सिर के उपर बोधी वरिष का स्थित होना इसी समन्व्यात्मक प्रविती का सूचक है इसी क्रम में खजराहों से उपलब कोकल के वैद्देनात मंदिर वाले शिलालेक में ब्रह्म, जैन, बुद्ध और वामन को शिव का स्वरूप कहा जाना द्रिष्टव्य है इसी काल में हिंदू और मुस्लिम संस्कृतियां एक दूसरे के निकट आईं कला, शिल्प, साहित्य और संगीत इनही की आनुशंगिक उपलबधियां हैं ताजमहल और लालकिला भारतिय तथा इरानी वास्तुकलाओं के सम्रिक्षन के उत्तम उधारन हैं कई मुसलिम विशेष्टा, मुगल शाशक, विद्यानुरागी भी थे उन लोगों ने संस्कृत ग्रंतों का अर्बी फार्सी में अनुवात कराया और अपने धार्मिक ग्रंतों का भी भारतिय भाषा में अनुवात करवाया फार्सी को राजभाषा का दर्जा मिला हुआ था, फार्सी में इत्यास ग्रंतों की भी रचना हुई इसी के समानांतर सूफियों के उदारदर्शन और सिध्धान्त ने दो भिन संस्कृतियों की खाई को पाटने का काम किया उन्होंने हिंदू जीवन की प्रेम गाथाओं को लेकर ततकालिन जन भाशा अवदी और ब्रज में अपने सिध्धान्तों को भाशा बद्ध किया इस तरह उनकी रचनाओं में दोनों संस्कृतियों का मेल रहा मलिक मोहमद जैसी, कुतूबन, गवासी, मुला दाउद, आदी सूफि कवियों ने अपने काव्यों के माध्यम से हिंदू मुसल्मानों को निकट लाने में महतपुन योगदान दिया भक्ति कालिन साहित में इसलाम और नादपन्ती योगियों तथा सिध्धों से प्रभावित जिस सामाने भक्ति मार्ग या निर्गुन धारा का आरंभ हुआ, उसका आधार एकेश्वरवात का सिध्धान्थ था इसमें जाती पाती के बंधुनों को नहीं माना गया, एवं आडंबर पूर्ण जीवन साधना का भी कड़ा विरोध प्रदर्शित किया गया इस धारा की दो शाखाएं हिंदी साहित में प्रशलित हुई, ज्यानमार्गी शाखा, प्रेममार्गी शाखा ज्यानमार्गी शाखा में कबीर, रैदास, नानक, सुन्दरदास, मलुकदास, दादु दयाल, आधी संथ कवी हुए और प्रेममार्गी शाखा में कुतुबन, मन्जन, उस्मान, नूर मोहमद और जैसी जैसे सूप्रसित, सूफिक अवियों ने लोग साहित में अध्यात्म का प्रेम संदेश दिया इस काल में दूसरी धारा सगुण भक्ती की धारा थी इस धारा के भी दो वर्ग बन गए, पहला कृष्ण मार्गी शाखा, दुसरा राम मार्गी शाखा पहले वर्ग में कृष्ण भक्ती को अपनाया और उसका लोक रंजग रूप सामने रखा इस धारा के प्रमुक प्रवर्तक वल्लभा चारे थे और कवी सूर्दास, नंददास आदी थे राम भक्ती को उत्तर भारत में रामानंद का नेतरित्व मिला और इस शाखा के सर्वस्टेश्ट भक्त कवी तुलसी दास हुए जिन्हों ने रामचरित मानस के द्वारा एक आदर्ष समाज की स्थापना का उधारन प्रस्तुत किया प्रिलिध्यार्थियों आज हमने इस शेक्षिक कारेक्रम के अंतरकत जो कुछ सीखा वो इस प्रकार है भारतिय समाज जिन तत्वों के ताने बाने से निर्मित हुआ है उन में वड़नों और जातियों का विशिष्ट स्थान है समय समय पर कितनी ही मान मंडिलियां इस देश में आती रहीं जिन में अपने अपने धन विश्वास, रिती रस्म और आचार विचार पध्यतियों के संस्कार तथा अभ्यास थे फलसरूप, विजीत और विजेता में किसी ना किसी कारण संघश विद्यमान रहता था कालंतर में उनमें सामन जसी की भावना और समन्वे की चेतना लक्षित होने लगी इसमें भक्ती साहित ने अपना महित पुन योगदान दिया भले ही कवियों ने अपने धर्म का पालन किया लेकिन उनके आराध्य लोकमंगल कारी चरित्र के रूप में ही उभ्रे वन, जाती, धर्म की भावना से उठकर कवियों ने एक आदर्श, समाज और लोकमंगल की भावना हे तू कृतियों की रचनाय की अतह इन ही कार्णों से भक्ती काल को हिंदी साहित्य का स्वर्ण यूग कहा जाता है आशा है कि यह शेक्षिक कारिक्रम आपके लिए लाबकारी सिध होगा इस विशे पर अधिक जानकारी के लिए आप इन पुस्तकों का अध्यन कर सकते हैं हिंदी साहित्य का इतिहास आचारे रामचन शुक्ल हिंदी साहित्य उद्भव और विकास डॉक्टर हजारी प्रसाद दिवेदी हिंदी साहित्य का आलोचनात्मग इतिहास डॉक्टर राम हुमार वर्मा प्रेविध्यार्थियों आज के इस चर्चार में बस इतना ही शिग्री ही हम एक नए शेक्षिक कारेकरम के साथ उपस्तित होंगे तब तक के लिए हमें अनुमती दीजिए आदाब अनुमती दोद्वादी में अनुमती जिए legitimate ये भी हमें इतना ही शेक्षिक का आलोचनात्मग ग्रिभे भी हमें झाल झाल